नमस्कार। Gehlot सरकार से Pilot कैंप का फिर से मोह भंग हो चुका है। जी हां दोस्तों, आज एक ऐसी बड़ी खबर निकल कर आई है जिसने पिछले एक डेढ़ महीने के सियासी ड्रामे में उठे सभी सवालों के जवाब दे दिए हैं। क्यों वसुंधरा बार बार BJP आला कमान से मिलने की कोशिश कर रही थी? क्यों Ashok Gehlot ने सीएम हाउस के आसपास मीडिया को कवरिंग करने से रोक दिया था? कांग्रेस पार्टी द्वारा स्टार प्रचारक बनाए जाने के बावजूद भी मध्य प्रदेश और बिहार विधानसभा चुनाव में प्रचार करने के लिए Gehlot क्यों नहीं उतरे? इनके अलावा भी छोटे बड़े ऐसे कई सवाल हैं जिनका जवाब आज प्रदेश की जनता को मिल गया है। इनके बारे में विस्तार से चर्चा करें उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपके द्वारा इस वीडियो किया गया एक लाइक हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दें। दोस्तों, Pilot कैंप ने अब कांग्रेस को छोड़कर के BJP में शामिल होने की नए सिरे से रणनीतियां बनाना शुरू कर दी है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक Pilot अपने परम मित्र सिंधिया जी की तर्ज पर एक ही झटके में तीस से पैंतीस विधायकों के साथ कांग्रेस को छोड़कर के BJP का दामन थाम सकते हैं। कहा जा सकता है कि Gehlot की सीएम कुर्सी पर एक बार फिर से Pilot की बगावत के संकट है वो मंडराने शुरू हो चुके हैं। और सबसे बड़ी जो नाराजगी Pilot कैंप की दिखाई पड़ रही है वो तीन सदस्यीय कमेटी की रिपोर्ट को लेकर के दिखाई पड़ रही है। कोरोना संकट का बहाना बना करके तीन सदस्यीय कमेटी द्वारा जो इस रिपोर्ट को टाला जा रहा है उसकी नाराजगी Pilot कैंप में साफ साफ दिखाई दे रही है। राजस्थान कांग्रेस की राजनीति में पिछले दिनों मचे हड़कंप की वजह से तीन चार गुट बन चुके हैं। अब कांग्रेस के विधायक आपस में लड़ना झगड़ना शुरू हो चुके हैं। पुरुष विधायकों के साथ साथ महिलाएं जो विधायक हैं वो भी अब एक दूसरे पर तंज कसने में कसर नहीं छोड़ रही है। जिस तरह से BJP और Pilot के बीच में नजदीकियां बढ़ रही है उससे यह तो साफ हो चुका है कि Gehlot सरकार पांच साल पूरे नहीं कर पाएगी और sachin pilot को सीएम गद्दी पर नहीं बिठाना ये Gehlot सरकार को गिराने का मुख्य कारण रहेगा। इसके अलावा मंत्रिमंडल विस्तार, राजनीतिक नियुक्तियां और पीसीसी पुनर्गठन को लेकर के भी Pilot कैंप में काफी नाराजगी है। राजनीतिक नियुक्तियां पर Gehlot सरकार द्वारा जो रोक लगाई गई थी, लेकिन उसके बावजूद भी आरपीएससी के अंदर Gehlot सरकार ने Gehlot के जो वफादार लोग थे उनकी नियुक्तियां कर डाली है। Pilot कैंप के किसी भी सदस्य को उसमें जगह नहीं मिली। इसके अलावा जो मंत्रिमंडल को लेकर के भी कोई जगह अभी तक बागी विधायकों को नहीं मिली, जिसकी वजह से नाराजगी है। पीसीसी के सभी पद खाली पड़े हैं। ऊपर से नगर निगम चुनाव को लेकर के Pilot कैंप के जो पार्षद थे या सदस्य थे उनको टिकट नहीं मिली, जिसकी वजह से Pilot कैंप में काफी नाराजगी दिखाई पड़ रही है। अब जो बागी विधायकों का सब्र था वो पूरी तरह से टूट चुका है, इस तरह की बातें सामने आ रही है। फोन टैपिंग मामला एक बार फिर से दोबारा गरमरा चुका है। Pilot के जो मीडिया मैनेजर थे लोकेंद्रा सिंह, उन पर जो एफ I R दर्ज की गई थी उसको लेकर के नगर निगम चुनाव के दौरान फिर से Pilot कैंप ने इस मुद्दे को उठा दिया है, जिसकी वजह से राजस्थान कांग्रेस की राजनीति में फिर से जो हड़कंप मचना तय है। अभी बागियों की वापसी के बाद से कांग्रेस में उनका मन नहीं लग रहा है, इस तरह की चर्चाएं भी सामने आ रही है। जो भी जो कांग्रेस के अठारह थे, एक Pilot थे और इसके अलावा दो तीन जो निर्दलीय विधायक थे, वो सभी के सभी फिलहाल Pilot कैंप में मौजूद हैं और जो कांग्रेस के विधायक थे अब उनका कांग्रेस में मन नहीं लग रहा है। इस तरह की खबरें सूत्रों के हवाले से प्राप्त हो रही है। जिस तरह से आज बड़ी खबर निकली है उसके बाद ये तय हो चुका है कि Gehlot सरकार का पूरे पांच साल तक चलना मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन हो गया है। और जिस तरह से राजस्थान में operation lotus part two दिसंबर तक कंप्लीट करना है, कामयाब करना है और इसको लेकर के Pilot और जो BJP के नेताओं के बीच में सहमति होने की खबरें आ रही है, उससे Gehlot की जो चिंताएं बढ़ गई और उसी कारण Gehlot किसी भी हालात में राजस्थान कांग्रेस की राजनीति को अकेला नहीं छोड़ना चाहते। ना ही तो वो बिहार विधानसभा चुनाव में उतरेंगे, ना ही मध्य प्रदेश के उपचुनाव में उतरेंगे। ऐसे में कहा जा सकता है कि कांग्रेस पार्टी द्वारा स्टार प्रचारक बनाए जाने के बावजूद भी अपने राज्य के अंदर Pilot को अकेला ना रहने ना, ना रहने दिया जाए, इसलिए Gehlot ने इन चुनावों में स्टार प्रचारक बनने से मना कर दिया है। अस्वस्थ होने का बहाना बना करके फिलहाल वो राजस्थान में ही टिके रह रहे हैं। कुल मिलाकर के सीएम और पीसीसी से बागी विधायकों ने अजीब किस्म की दूरी बना रखी है। Ashok Gehlot से भी अजीब किस्म की दूरी है। इसके अलावा पीसीसी के कार्यालय से भी जो बागी विधायकों ने दूरी बना रखी है। गोविंद सिंह डोटासरा से भी किसी तरह की मुलाकातें इन बागी विधायकों की नहीं हो रही है। इससे यह तो साफ हो चुका है कि कांग्रेस में बागी विधायकों का मन अब नहीं लग रहा है, जिसकी वजह से Gehlot सरकार की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। Pilot कैंप फिर से आर पार की लड़ाई के मूड में आने की खबरें अब तेज हो गई है। राजनीति के गलियारों से ये खबर आ रही है कि Pilot कैंप की जो BJP के नेताओं के साथ एक बैठक हुई है और उस बैठक में कुछ मुद्दों को लेकर के सहमति हुई है, जिसके बाद Pilot कैंप ने कांग्रेस में आकर के इस तरह की आवाज उठाई है, जिसमें तीन सदस्यीय कमेटी की रिपोर्ट को लेकर के आवाज उठाई गई है। इसके अलावा राजनीतिक नियुक्तियां, मंत्रिमंडल विस्तार, पीसीसी पुनर्गठन, ये मुद्दे सारे के सारे BJP से बैठक होने के बाद ही कांग्रेस में उठाए गए हैं। पहले की तरह इस बार भी जो भाजपा के अप्रत्यक्ष सहयोग से Gehlot सरकार के खिलाफ कोई ना कोई जो मोर्चा Pilot कैंप खोलने के लिए तैयारियां कर रहा है, इस तरह की खबरें सामने आ रही है। भाजपा और Pilot के बीच में अघोषित समझौते होने की खबरें भी सामने आई है और दोनों पक्षों के बीच में कुछ मुद्दों को लेकर के सहमति होने की भी खबरें आई है। सतीश पूनिया के नाम पर पूरी तरह से दोनों पक्षों में सहमति हो चुकी है। मुख्यमंत्री की गद्दी पर सतीश पूनिया को बिठाने के लिए पूरी तरह से जो सहमति होने की खबरें आने के बाद ही वसुंधरा ने BJP आलाकमान से बार बार मिलने की कोशिशें की। जिस तरह से BJP की इस Pilot कैंप के पक्ष से या फिर इन इनके नेताओं से जो मुलाकातें हो रही है, जो बैठकें हो रही है, उसकी खबरें वसुंधरा तक पहुंचने के बाद ही महारानी ने BJP आलाकमान से मिलने की कोशिशें की थी। इस तरह की खबरें सामने आ चुकी है। इसके अलावा पूनिया जी के मंत्रिमंडल में पंद्रह जो कांग्रेस से बागी विधायक होंगे Pilot कैंप के, उनको मंत्री बनाने की पर भी इस मुद्दे पर भी सहमति हो चुकी है कि जो Pilot कैंप के पंद्रह विधायक होंगे तीस से पैंतीस विधायकों में से उनको मंत्री पद सौंपा जाएगा। इसके अलावा Operation Lotus पार्ट टू को दिसंबर से पहले पूरा करने का टारगेट भी तय हो चुका है। ये खबर भी राजनीति के गलियारों से निकल करके सामने आ रही है। इसके अलावा दोनों पक्षों में Pilot को केंद्र में मंत्री बनाए जाने पर भी थोड़ी सहमति हुई है, पूर्ण रूप से सहमति नहीं हुई है। Pilot और सिंधिया जी के बीच में संबंध काफी अच्छे हैं और सिंधिया जी की तर्ज पर ही Pilot को केंद्र में कोई बड़ी जिम्मेवारी सौंपने की चर्चाएं तेज है। लेकिन Pilot का मन राजस्थान में लग रहा है। राजस्थान की सीएम गद्दी का सपना Pilot पाले हुए हैं। इसको लेकर के अभी तक जो भाजपा और जो Pilot कैंप के नेता हैं उनमें सहमति नहीं होने की खबरें भी आ रही है। कुल मिलाकर के अन्य सभी मुद्दों पर सहमति हो चुकी है, लेकिन Pilot की भूमिका को लेकर के अभी तक जो पूर्ण रूप से सहमति नहीं होने की खबर आई है। Pilot कैंप ने अब फिर से Gehlot के जो दो दर्जन से ज्यादा विधायकों में सेंधमारी भी कर ली है और पिछले जो सियासी ड्रामे के दौरान Gehlot कैंप के दो दर्जन से ज्यादा विधायकों द्वारा एडवांस पेमेंट लिए जाने की बात भी सामने आई थी। इस तरह की चर्चाएं भी हुई थी। कुछ बड़े उद्योगपतियों और Pilot कैंप से जुड़े लोगों से एडवांस लेने की चर्चाएं इन विधायकों के बारे में चल रही थी। इसी एडवांस से मुंबई में महंगे फ्लैट इन विधायकों द्वारा खरीदने की चर्चाएं चल रही है। इसके अलावा कुछ विधायकों द्वारा होटलों के पुराने खर्च जो कर्जे हुए थे उनके ऊपर वो चुका दिए गए हैं। इसके अलावा जो बाकी बाकी जो बचे हुए लोग हैं उन्होंने भी अपने अपने ढंग से इस एडवांस पेमेंट को सलटा दिया है, एक तरह से ठिकाने लगा दिया है। अब इस एडवांस पेमेंट का हिसाब किताब Operation Lotus पार्ट टू के अंदर होने जा रहा है, यानी कि मुंबई के अंदर फ्लैट लगा खरीद लिए गए, इसके अलावा जो विधायकों ने होटलों के पुराने कर्ज चुका दिए, इसके अलावा अन्य जगह पर इन विधायकों द्वारा दो दर्जन से ज्यादा Gehlot कैंप के विधायक बताए जा रहे हैं, इन विधायकों ने अपने अपने एडवांस पेमेंट को ठिकाने लगा दिया है, जिसका हिसाब किताब अब Operation Lotus पार्ट टू में होगा और ये operation lotus part two दिसंबर माह से पहले पहले कंप्लीट हो जाएगा। इस तरह की खबरें सूत्रों के हवाले से प्राप्त हुई है। कुल मिलाकर के Pilot और Gehlot के बीच में एक बार फिर से सियासी ड्रामा शुरू होने जा रहा है और इस बार सिंधिया जी की तर्ज पर एक ही झटके में Pilot कैंप के सभी विधायक BJP का दामन थामेंगे।
Gehlot कैंप के अंदर दिव्या मदेरना के अलावा कई ऐसे विधायक थे, दानिश अबरार हुए, इसके अलावा भी कई ऐसे विधायक थे जो निश्चित तौर पर Gehlot से नाराज थे। इस बार sachin pilot इन सभी विधायकों में सेंधमारी कर इनको अपने साथ लेकर के BJP का दामन थामेंगे तो कंफर्म है तीस से पैंतीस विधायक Pilot अपने साथ लेकर के आएंगे और कुछ विधायकों में BJP ने सेंधमारी कर रखी है। लेकिन वसुंधरा को लेकर के अब BJP में भी संशय बरकरार है, क्योंकि वसुंधरा को इन सब मुद्दों को लेकर के, इन सब बातों को लेकर के, इन सभी चर्चाओं को लेकर के कहीं ना कहीं भनक लग गई है और उसी मुद्दे को ध्यान में रख करके सीएम गद्दी पर कब्जा करने के लिए वसुंधरा BJP आलाकमान से बार बार मुलाकातें कर रही है। इसके अलावा Gehlot ने जो मीडिया पर बैन लगाने को लेकर के फैसला लिया वो Pilot कैंप के विधायकों में सेंधमारी करने के लिए लिया। जिस तरह से निराशा Pilot कैंप में दिखाई पड़ रही है, ना उनको मंत्रिमंडल में जगह मिली, ना उनके पास राजनीतिक नियुक्तियों का अधिकार है, ना उनको पीसीसी में जगह मिली। इन सब मुद्दों को लेकर के फिर से Pilot कैंप में निराशा नजर आ रही है और उसी निराशा का फायदा उठा करके Gehlot उनमें सेंधमारी करना चाहते हैं। इसलिए Pilot कैंप के सभी विधायकों से एक एक कर Gehlot ने मुलाकात की है सीएम हाउस में और ये खबरें मुलाकात की मीडिया में ना जाए, Gehlot Pilot तक ना पहुंचे, इसलिए मीडिया को वहां से बैन किया गया था। और अब आप समझ भी गए होंगे कि बिहार मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के अंदर Gehlot क्यों नहीं जा रहे हैं, क्योंकि वो Pilot को राजस्थान कांग्रेस की राजनीति में अकेला नहीं छोड़ना चाहते और इन सब मुद्दों पर कहीं ना कहीं Gehlot ने पैनी नजर बनाई हुई है, इसीलिए Gehlot अब राजस्थान से बाहर जाना नहीं चाहते और जैसे ही वो राजस्थान से बाहर निकले तो कंफर्म है Pilot कोई बड़ा गेम राजस्थान में कर सकते हैं और राजस्थान कांग्रेस की राजनीति में फिर से सियासी ड्रामा शुरू भी हो सकता है और इस बार Gehlot की सीएम कुर्सी उनके हाथों से खिसक भी सकती है। कुल मिलाकर के ये साफ हो चुका है कि जिस तरह से सूत्रों के हवाले से जो खबरें निकल कर आई है, राजनीति के गलियारों में जो चर्चाएं हो रही है, उससे ये तो साफ हो चुका है कि अगले पूरे पांच साल तक जो Gehlot सरकार नहीं चला पाएंगे और कंफर्म है sachin pilot तीस से पैंतीस विधायकों के साथ BJP का दामन थामेंगे। दिव्या मदेरना जैसी कई ऐसी जो महिलाएं विधायक विधायक भी कांग्रेस की हैं जो Gehlot से नाराज चल रही है और अभी दो दिन पहले इंदिरा मीणा और इसके अलावा एक जसकौर मीणा जो कांग्रेस की विधायक है उनके बीच में भी काफी ज्यादा कहासुनी हो गई, एक दूसरे पर इतने तंज कसे गए कि एक Gehlot कैंप में और दूसरी Pilot कैंप में शामिल हो गई। ऐसे में अब इसी कैंप को लेकर के इन्हीं जो गुट बने हुए हैं राजस्थान कांग्रेस की राजनीति में विधायकों के, उसी को लेकर के Gehlot काफी चिंतित नजर आ रहे हैं और Gehlot ने इन सब मुद्दों पर अच्छी तरह से पैनी नजर भी बनाई हुई है। लेकिन sachin pilot और Ashok Gehlot के बीच में मनमुटाव से BJP इसका पूरा फायदा उठाने जा रही है। खबरें ये भी चल रही है कि इस एडवांस पेमेंट को लेकर के अब operation lotus part two में पूरा हिसाब किताब होगा, जिसमें पंद्रह मंत्रिमंडल Pilot कैंप को सौंपने पर सहमति होने की भी चर्चाएं चल रही है। इस बार निर्दलीय और अन्य छोटी मोटी पार्टियों के जो विधायक हैं उनमें भी BJP सेंधमारी करने जा रही है, लेकिन खुद BJP Gehlot सरकार को अस्थिर करने की कोशिश नहीं करेगी। इस तरह की खबरें BJP के नेताओं की तरफ से निकाली जा रही है, बाहर आ रही है और निश्चित तौर पर इस बार B J P operation lotus part two में कामयाब हो सकती है, जिस तरह की जो हालात rajasthan Congress में बने हुए हैं। नगर निगम चुनाव में पार्षदों की टिकट को लेकर के भी काफी ज्यादा घमासान Pilot गुट और Gehlot गुट में देखा गया। पी सी सी को लेकर के तो दूरियां ही Pilot गुट ने बना ली है। फिलहाल राजस्थान कांग्रेस की राजनीति में जो आज बड़ी खबर निकल कर आ रही है उसके बारे में आपके क्या विचार हैं? क्या sachin pilot अपने सभी विधायकों के साथ BJP का दामन थामेंगे? इस बात में कितना दम है? इस पर आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सब्सक्राइब के पास वाला बेल आइकन भी दबा लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।